हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? I hope आप सब बहुत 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 अच्छे होंगे फ्रेंड्स। तो welcome है आप सबका मेरे new vlog में। तो अभी फ्रेंड्स मॉर्निंग का टाइम है और करीब शायद साढ़े पाँच या पौने छः का टाइम यहाँ पे होगा। तो बस मैंने सबसे पहले उठ के लगाई है झाड़ू, और झाड़ू लगाने के बाद बस मैं चने वगैरह है छोले उनको बॉयल होने के लिए रखूँगी, क्योंकि आज फ्रेंड मैं छोले बनाने वाली हूँ। तो बस यहाँ पे मॉर्निंग में छोले रखूँगी, उसके बाद रखूँगी यहाँ पे अपने लिए गर्म पानी। तो फ्रेंड्स काफ़ी टाइम से मैंने छोले बनाए नहीं है, तो आज बहुत टाइम के बाद मैं बनाने जा रही हूँ छोले। तो उसमें चाय पत्ती वगैरह डाल के फ्रेंड मैं रख दूँगी पोटली बना के, और उसमें नमक वगैरह ऐड कर दिया मैंने। तो बस जितने मैं अपना काम वगैरह करूँगी इतने बॉयल होके मतलब बॉयल हो जाएंगे, फिर अपना आराम से तड़का वगैरह इसमें लगा दूँगी। तो यहाँ देखिए बस मैं रखूँगी गर्म पानी, और बच्चों को भी देती हूँ फ्रेंड, मैंने आपके साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ कि मैं अपने बच्चों को भी गर्म पानी ही देती हूँ। तो यहाँ पे फ्रेंड पहले मैं रख दूँगी अपना गर्म पानी होने के लिए, और गर्म पानी ना फ्रेंड मैं थोड़ा तेज़ कर लेती हूँ और उसको मिल्टन की बोतल में रख देती हूँ, ताकि जब पीना हो तो उसमें थोड़ा मिला करके और फिर मैं पी लेती हूँ, क्योंकि काफ़ी टाइम तक फ्रेंड इसमें रहता है गर्म पानी, क्योंकि फ्रेंड हॉट और कोल्ड दोनों ही होती है मिल्टन की बोतल। और यहाँ देखिए फ्रेंड बस मैंने अपने लिए भी गर्म पानी कर लिया, और ये तेज़ था तो मैं इसमें बस मिला रही हूँ थोड़ा सा ठंडा पानी। तो यहाँ देखिए फ्रेंड बस मैं बैठ के आराम से अपना सिप सिप करके पानी पी लूँगी, क्योंकि फ्रेंड ये मेरा मॉर्निंग का रूटीन होता है जो मैंने आपके साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। और अभी ना फ्रेंड मैं <laughs> क्या बताऊँ, यहाँ पे बस मेरे बच्चे भी उठ गए थे और उनके लिए फ्रेंड मैं बनाऊँगी आ, मतलब दूध में पत्ती लगा के ही उनको देती हूँ, और ब्रेड वगैरह मैंने सेक दिया था। तो साथ साथ फ्रेंड हम भी अपना ब्रेकफास्ट कर लेंगे। और यहाँ ना फ्रेंड मेरा काफ़ी टाइम से <laughs> मतलब एक्सरसाइज छुट्टी हुई है, मैं कर ही नहीं पा रही हूँ कंटिन्यू, क्योंकि तबीयत वगैरह मेरी डाउन हो रही थी और ऊपर से फेस्टिवल वगैरह भी आ गए थे, इस वजह से मेरी नहीं हो पा रही एक्सरसाइज वगैरह कुछ भी, और मतलब रूटीन भी थोड़ा चेंज हो गया है। और आपको मैं दिखाऊंगी अपना, अभी मैं फ्री हो जाऊँ जब भी ये सारे vlog डाल दूँ, क्योंकि ये मेरे vlog है बहुत ज़्यादा लेट हो रही हैं। तो बस मैं सोच रही हूँ कंटिन्यू vlog रखूँ और आपके साथ कंटिन्यू डालूँ, पर मेरी तबीयत ठीक नहीं चल रही तो मैं नहीं डाल पाती हूँ। तो यहाँ देखिए फ्रेंड मेरा ब्रेकफास्ट भी हो गया रेडी, और उसके बाद फ्रेंड बस मैं लगाने लगी हूँ पोछा, क्योंकि फ्रेंड बहुत ज़्यादा बड़ी वीडियो हो जाती है तो बस मैं बहुत ही छोटी छोटी क्लिप अपना जोड़ रही हूँ। अब मैं चाहती हूँ कि ज़्यादा बड़ी वीडियो ना डालूँ, छः सात मिनट की ही वीडियो डालूँ, पर फिर भी बहुत बड़ी वीडियो हो जाती है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड मैं नहा धो के आ गई थी किचन में, और मैं बना रही हूँ चूरमा, क्योंकि फ्रेंड ये ना छोटी दीवाली का vlog है।
तो बस हमारे यहाँ पे ना छोटी दिवाली पे हनुमान जी की जोत उठती है और चूरमा बनता है, तो मतलब चूरमे का भोग लगता है हनुमान जी को। तो यहाँ पे ना जेंट्स ही पूजा करते हैं हनुमान जी की।
तो अभी फ्रेंड्स पूजा वगैरह हो गई है। तो आज है छोटी दीवाली, आप सबको छोटी दीवाली की हार्दिक शुभकामनाएं फ्रेंड्स। और अभी बस हमारे यहाँ पे हनुमान जी की जोत उठती है आज के दिन फ्रेंड। तो बस जेंट्स ही पूजा करते हैं, आप सबको पता ही है हनुमान जी की। तो हमारे यहाँ पे मेरे हस्बैंड हैं, उन्होंने पूजा वगैरह कर दिया, भोग वगैरह लगा दिया है। तो हमारे यहाँ पे हनुमान जी का जो भोग बनता है वो चूरमा, मतलब चूरमा बनता है आज के दिन, तो बस उससे भोग वगैरह लगता है। तो अभी फ्रेंड्स हम जा रहे हैं मार्केट और मैंने बच्चों को भी मैगी वगैरह बना के दी थी, क्योंकि फ्रेंड हमें ना देर हो रही है और मुझे बनाने थे वैसे छोले भटूरे। छोले तो मैंने सुबह ही बॉईल कर दिए थे, पर अभी देर हो रही है और मेरे हस्बैंड को <coughs> सॉरी तो जाना है उनको कहीं, तो इस वजह से फ्रेंड तो पहले शॉपिंग वगैरह करके आ जाते हैं, जो भी हमें सामान वगैरह लेना है, तो उसके बाद ही देखते हैं, आके ही बना पाऊँगी अब तो मैं फ्रेंड, क्योंकि लेट हो रहे हैं। तो चलिए अभी मैं निकलती हूँ। और हमने अभी तक बस ब्रेकफास्ट वगैरह ही किया था मॉर्निंग में, और उसके बाद ही बस अभी मैं <coughs> बाहर वगैरह कुछ देखते हैं, खा लेंगे हल्का फुल्का, कि फ्रेंड वैसे तो अभी इतनी भूख नहीं लग रही है, पर बाद में लगने लगेगी। तो चलिए फ्रेंड्स मिलती हूँ आपसे आकर के और देखते हैं क्या लेके आएंगे क्या नहीं, ज़्यादा कुछ तो लाएंगे नहीं फ्रेंड। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे बाद में।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं निकल चुकी थी मार्केट के लिए और सबसे पहले फ्रेंड मैं देख रही थी साड़ी, तो मुझे ना साड़ी लेने का मन था। मेरे हस्बैंड से मैंने बोला था तो उन्होंने कहा था चलो दिवाली पे देख लेना। तो यहाँ फ्रेंड मैं ना साड़ी वगैरह देखने लगी थी। मैंने सोचा कोई बात नहीं, ब्लाउज़ तो खैर कोई भी चल जाता है, गोल्डन वगैरह पहन लो, पर मुझे फिर पसंद ही नहीं आई थी, मतलब मुझे अच्छी नहीं लगी। मैंने तीन से चार शॉप पे देखा, फिर मैंने कहा रहने दो, मैं नहीं ले रही, मैं ऑनलाइन ही देख लूँगी। और उसके बाद मैं आ गई थी मॉल में। तो हम मॉल में आए थे एलईडी देखने के लिए फ्रेंड। तो आ, मतलब एलईडी पहले जो थी ना वो मतलब ख़राब हो गई थी, कुछ प्रॉब्लम हो गई थी उसमें। तो यहाँ देखिए फ्रेंड बस हम आए थे एलईडी लेने के लिए। और ना हमारे घर में मतलब वैसे वाला टीवी था जो पहले चलता था, वो भी ख़राब हो गया, तो वो रखा हुआ है। फिर मेरा मतलब काफ़ी टाइम से मैं सोच रही थी कि एलईडी ले लेते हैं, क्योंकि फ्रेंड क्या है, हम तो चलो फ़ोन में लग जाते हैं, वाईटी वगैरह के काम में लगे रहते हैं, पर बच्चे हैं ना बोर हो जाते हैं फ्रेंड। और फ़ोन वगैरह मैं बच्चों को देती नहीं हूँ, क्योंकि फ़ोन से जल्दी आई साइट वीक हो जाती है और मुझे भी फ़ोन का बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी होती है, काम भी होता है उसमें। तो यहाँ देखिए उसके बाद मैं आ गई थी मॉल वगैरह, और मॉल से फ्रेंड बस थोड़ा बहुत हमें सामान लेना था, ज़्यादा नहीं लेना था, क्योंकि इतनी ज़्यादा भीड़ थी, बहुत ज़्यादा भीड़ थी, तो हमने क्वांटिटी भी कम ही रखी थी। तो उसके बाद देखिए फ्रेंड बिलिंग वगैरह करा लिया था और उसके बाद हम आ गए थे यहाँ पे दिवाली की शॉपिंग करने के लिए। तो लक्ष्मी गणेश जी हम ले रहे थे यहाँ पे, जो मैं हर साल ही लेती हूँ। और थो और थोड़ा सा हमने डेकोरेशन का सामान ले लिया था और झाड़ू झाड़ू ली थी फ्रेंड, क्योंकि झाड़ू तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। और यहाँ पे ना मैं लाइट वगैरह भी देखने लगी थी, तो मतलब कि मंदिर के लिए वैसे तो हमने लाइट वगैरह लगा ली थी, पर फिर भी काफ़ी अच्छा अच्छा सामान आता है ना दिवाली पे, तो मैं देख रही थी, अच्छा लग रहा था वैसे। पर इनके जो रेट है ना फ्रेंड बहुत ज़्यादा हाई थे, और ये चाइनीज़ होते हैं तो जल्दी ख़राब भी हो जाते हैं, तो कोई फ़ायदा भी नहीं था लेने का।
बस नहीं लिया। और फिर उसके बाद मैं मंदिर के लिए लाइट देख रही थी और जैसी मुझे लाइट चाहिए थी वो मिली नहीं, क्योंकि हमारे पास पहले थी वैसी ही मुझे चाहिए थी, पर नहीं मिली तो मैंने कहा चलो रहने दो, कोई बात नहीं। और उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, एक लाइट मतलब मेरे हस्बैंड को पसंद भी आई थी, वो लेने लगे थे, पर वो ख़राब निकल गई। फिर इतनी ज़्यादा, एक तो रस इतना ज़्यादा हो रहा था बहुत, और घर जाके फिर दिए वगैरह भी जलाने थे क्योंकि छोटी दिवाली थी। तो बस तो फिर हम जल्दी जल्दी से निकले फ्रेंड वहाँ से मार्केट से, क्योंकि एक बार मार्केट में घुस जाओ ना, निकलना बड़ा भारी हो जाता है और ट्रैफिक वगैरह भी इतना होता है ना फेस्टिवल की वजह से बहुत ज़्यादा जाम लगा रहता है। तो यहाँ देखिए बस दिवाली पे दिए वगैरह जला दिए थे, छोटी दिवाली थी इसलिए फ्रेंड। और यहाँ देखिए उसके बाद मैं बना रही हूँ छोले। तो काफ़ी टाइम के बाद फ्रेंड मैं छोले बना रही हूँ और रेसिपी वगैरह तो मैं नहीं शेयर कर रही हूँ। अगर आप चाहते हैं मैं रेसिपी शेयर करूँ तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। तो यहाँ मेरा मसाला वगैरह भुन चुका था अच्छे से और उसके बाद फ्रेंड देखिए मैंने इसमें छोले वगैरह ऐड कर दिए थे और छोले इतने ज़्यादा टेस्टी बने थे, बहुत ही अच्छे बने थे सच में छोले।
तो अभी फ्रेंड्स मैंने खाना वगैरह तो चढ़ा दिया है, तो अभी बनाए हैं छोले, छोले वगैरह रख दिए हैं और आप देख सकते हैं हालत हो गई है बेकार। और <coughs> अभी मेरे हस्बैंड सजा रहे हैं थोड़ा सा घर, क्योंकि कल है बड़ी दिवाली तो फ्रेंड टाइम नहीं मिल पाएगा कल, और भी बहुत सारे काम निकल ही आते हैं। तो अभी मेरे हस्बैंड थोड़ा बहुत डेकोरेट कर रहे हैं, ज़्यादा तो कुछ हम नहीं लेके आए हैं, बस जो भी थोड़ा बहुत है तो वो डेकोरेट कर रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते थोड़ी देर में। और यहाँ देखिए लगे हुए हैं, माही साथ में लगी हुई है। तो बच्चों को ही ज़्यादा शौक़ रहता है फ्रेंड्स, आप सबको पता ही है, बच्चों को रहता है कि पापा ये लगा लो वो लगा लो। और अब की बार बच्चों ने ही ज़िद कर करके लाइट लगवाई है, क्योंकि मेरे हस्बैंड की थोड़ी तबीयत ठीक नहीं चल रही तो मना कर रहे थे, पर बच्चे बोल रहे थे नहीं पापा सबके घर में लाइट लग गई, हमारे घर में नहीं लगी तो आप भी <laughs> लाइट लगाओ, तो इसलिए लगा दिया। पीहू अभी सो रही है, तो उसकी ना तबीयत ठीक नहीं है फ्रेंड, उसकी भी तबीयत ऐसी चल रही है, तो वो अभी देखना अभी उठी है, देखो ये भी सो रही है फ्रेंड। तो बस हमारे घर में ना सबकी तबीयत ऐसी अभी अप डाउन अप डाउन चल रही है। तो चलिए अभी मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर में, और हस्बैंड के साथ चला सॉरी हस्बैंड के साथ कराती हूँ थोड़ी सी हेल्प।
और उसके बाद फ्रेंड मैं बनाने लगी थी यहाँ पे छोले, तो बना लिए थे और भटूरे रह गए थे बस, तो बस भटूरे बना रही थी मैं। और यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं कि जो मेरा टमी है ना बहुत ज़्यादा निकल गया है फिर से दोबारा से ही। तो अभी मुझे फिर से अपना वर्कआउट स्टार्ट करना पड़ेगा क्योंकि काफ़ी टाइम से छूट गया है और फेस्टिवल की वजह से काफ़ी ऑयली वगैरह भी हो गया है बहुत ज़्यादा ही। तो अभी मुझे फिर से अपना टमी अंदर करना है और वर्कआउट करना है, स्टार्ट करना है। तो फ्रेंड देखिए मैं किस तरह से अपना टमी अंदर करूँगी और आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। जिसका भी टमी है बाहर तो वो भी इन एक्सरसाइज से अपना टमी अंदर कर सकता है। तो बहुत ही ज़्यादा गंदा लग रहा था, बहुत बुरा लग रहा था सच में, बहुत ज़्यादा <laughs> मतलब ऐसा हो गया है ना, बहुत बुरा लगने लगा है। तो चलिए फ्रेंड्स जब भी वीडियो बनाऊंगी, जब भी <laughs> मैं टमी अपना अंदर करूँगी आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और बनी रहना फ्रेंड्स मेरे इस vlog में, क्योंकि आगे भी vlog बहुत ही अच्छा और इंटरेस्टिंग होने वाला है फ्रेंड। तो ये छोटी दिवाली का vlog है फ्रेंड्स, सॉरी थोड़ा लेट अपलोड कर रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे मेरे छोले भटूरे भी हो गए बन के रेडी। तो चलिए आप भी आ जाइए खाने के लिए।
तो अभी फ्रेंड्स खाना पीना हो चुका है, तो आज बनाए थे छोले भटूरे। वैसे तो मुझे दिन में बनाने थे पर टाइम नहीं मिला, तो इसलिए आज मतलब नाइट में बनाने पड़ रहे हैं। तो मतलब पड़ क्या रहे हैं, अब तो बना ही लिए, खा भी लिए। तो बस अभी टाइम हो गया साढ़े नौ हो रहे, सॉरी फ्रेंड, तो साढ़े नौ बज रहे हैं और इतनी लेट हमने खाए हैं छोले भटूरे, तो डाइजेस्ट होने में होगी थोड़ी प्रॉब्लम। तो अभी मैं करूँगी वॉक थोड़ा सा, और हस्बैंड जी भी, क्योंकि पेट भारी हो जाता है ना। और बस मैंने खाया एक भटूरा क्योंकि बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है और मेरा मन भी नहीं कर रहा था ज़्यादा, और बनाने बनाने में ऑयल वगैरह बहुत माइंड में चढ़ जाता है इसलिए। और फ्रेंड मैंने ना कपड़े वगैरह भी चेंज कर लिए थे क्योंकि एक तो ठंड भी हो गई है और फिर ऑयल वगैरह का खाना बनाना था भटूरे, तो मैंने कहा कहीं छींट वगैरह ना पड़ जाए नए कुर्ते पे। तो अभी फ्रेंड्स हम करेंगे वॉक और उसके बाद बनाऊंगी हस्बैंड जी के लिए चाय। तो चलिए फ्रेंड्स आज की वीडियो का मैं यहीं पे एंड करती हूँ, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट vlog में। तो एक बार फिर से आप सभी को मेरे और मेरी फैमिली की तरफ से दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं फ्रेंड्स। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and and take care friends.